नमस्कार दोस्तों, फिर एक बार स्वागत करते हैं आपका विदर्भ सम्राट न्यूज़ चैनल में। फिर एक बार नए मुद्दे को लेकर हम आपके सामने उपस्थित हुए हैं। हमारे साथ में है राजनीतिक विश्लेषक श्री छेलबिहारी अग्रवाल। सर, आपका फिर एक बार विदर्भ सम्राट न्यूज़ चैनल में हार्दिक स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
जैसे कि कांग्रेस के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है खेड़ खड़गे जी, उन्होंने कहा कि जैसे कर्नाटक में जो चुनाव हो रहे हैं उस दौरान उन्होंने कहा कि हम लोग बजरंग दल पे प्रतिबंध लगाने की बात कर रहे हैं, मतलब क्या बोलेंगे आप, कितना ही सही?
कर्नाटक के चुनाव घोषणा पत्र में कांग्रेस पार्टी ने डाला है पीएफआई और बजरंग दल में प्रतिबंध लगाएंगे। उसी तरह छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश जी ने बोला है, महाराष्ट्र के अशोक चौहान जी ने बोला है, राजस्थान में भी ऐसा बोला है। पहली बात तो वो बजरंग बली नहीं बोल रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता बजरंग बली को मुद्दा बना रहे, बजरंग बली को बंद करेंगे। अरे किसकी औकात है बजरंग बली को बंद करेंगे? बजरंग बली सब भगवान शंकर जो सृष्टि के श्रृंगारक है, मोक्षदाता है, उनके अंश है बजरंग बली। उनको कौन बंधक बना सकता है? उन्होंने रावण की लंका जला दिया, हजारों राक्षसों को मार दिया, उनको बंधक नहीं बना सकते। खड़गे ने बोला है बजरंग, खड़गे जी ने बोला है बजरंग दल और पीएफआई। तो पीएफआई और बजरंग दल की तुलना करना बहुत गलत है। बजरंग दल की स्थापना विनय कटियार ने किया था, जबकि बजरंग बली तो हजारों सालों से, लाखों सालों से है, जब से पृथ्वी है तब से बजरंग बली। बजरंग दल अलग चीज़ है, विनय कटियार ने इसका संस्थापक है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को तो देखो, जो संस्थापक है उसको घर में बैठा दिए। बजरंग दल के जो कार्यकर्ता है, मैं उनसे निवेदन करता हूँ कि जो तुम्हारे संस्थापक है उनको बहाल करो, उनको लाओ उनको सेवा में। बेचारे अपने घर में बैठे हो। और बजरंग दल वाले मानव सेवा का होता है। बजरंग दल जो संस्था है, जो संगठन है, सेवाभावी संगठन है, ये मानव सेवा करता है ये। और पीएफआई एक आतंकवादी संगठन है, इसकी तुलना कांग्रेस के नेता को नहीं करना चाहिए। लेकिन कांग्रेस की जो संस्कृति है, इसी टाइप की संस्कृति है, आग लगाना और अपना चुनावी रोटियां सेकना, ऐसा नहीं होना चाहिए।
सर, मध्य प्रदेश में एक वीडियो फिलहाल थोड़ा वायरल हो रहा है जहाँ पे कैलाश जोशी के जो बेटे हैं मनोज जोशी, उन्होंने पार्टी छोड़ने की बात की है और वीडियो सामने आया है। सर, क्या बोलेंगे इस बारे में?
मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी में तीन नेताओं का नाम सुनते थे हम लोग पहले, वीरेंद्र कुमार सकलेचा, कैलाश जोशी, सुंदरलाल जी पटवा। ये तीनों के ऊपर बीजेपी का पूरा कार्यभार था। और मुझे याद है जब कैलाश जोशी पूरे मुख्यमंत्री थे, यानी मुख्यमंत्री हो गए, पूर्व हो गए थे, उन्होंने धरना आंदोलन किया था, भूख हड़ताल किया था कांग्रेस की नीतियों के खिलाफ। उस समय अटल बिहारी वाजपेयी जी उनसे मिलने आए थे और अटल बिहारी वाजपेयी जी ने बोला था कि कैलाश जोशी को कुछ हो गया तो मध्य प्रदेश में आग लग जाएगी। ये मैंने सुना उनका स्टेटमेंट। तो कैलाश जोशी एक बहुत बड़े नेता थे उनके बेटे को राजनीति में, भारतीय जनता पार्टी में अच्छे पद पर रखना चाहिए, जिन्होंने इतना त्याग किया, इतना काम किया। लेकिन भारतीय जनता पार्टी में मैं देखता हूँ जो नए नवाले आते हैं वो अपने नेता बन जाते हैं। जिन्होंने जनसंघ की स्थापना से सदस्य हैं, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना से सदस्य हैं, वो बेचारे अपने घर में बैठ जाते हैं, क्योंकि वो धक्का दे के आगे बढ़ना नहीं चाहते हैं। वो कर्मयोगी है, वो सेवाभावी है। आजकल जो आते हैं वो धक्का दे के आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। तो मैं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से निवेदन करता हूँ, कैलाश जोशी के परिवार से, वीरेंद्र कुमार सकलेचा के परिवार से, सुंदरलाल जी पटवा के परिवार से, जो जो भी अगर कर्मयोगी है, जो सेवा करना चाहते हैं, उनको आगे बढ़ाइए। ऐसे मैं निवेदन करता हूं, ताकि भारतीय जनता पार्टी जो पिछले चुनाव में हार गई थी, वो तो ज्योतिरादित्य सिंधिया के कारण वापस आ गए लोग, ये तो चले गए थे लोग। तो मैं निवेदन करता हूं, दोबारा ऐसा नहीं हो कि भारतीय जनता पार्टी को जाना पड़े सत्ता से, मैं ऐसा निवेदन करता हूं।
सर, आपको लगता नहीं कि जो भारतीय जनता पार्टी आज फिलहाल जो कर रही है, जो आ, मतलब एक सौदा हो रहा है, जो जिसको भी उम्मीदवार एक दे रहे हैं, क्या बोलेंगे इस बारे में?
ऐसा लग रहा है मुझको भी। पहले जो सीटें मिलती थी भारतीय जनसंघ की, भारतीय जनता पार्टी की, मैं देखता था गोंदिया में कोई चुनाव लड़ना ही नहीं चाहता था। वो बोलता था तू लड़, वो बोलता तू लड़। हमारे गोंदिया में doctor Radheshyam Agarwal, doctor T N Sharma, यानी कोई ना कोई जबरदस्ती टिकट, क्योंकि उनको मारना हार नहीं थे। आज भारतीय जनता पार्टी की टिकट एक जीतने की गारंटी हो गई है। हर आदमी चाहता है चाहे कोई भी कीमत में मिले, चाहे कैसे भी मिले, मेरे को टिकट मिले। पहले कांग्रेस के गाय बछड़े जीत जाते थे, कांग्रेस के बैल जीत जाते थे, आज कांग्रेस का हाथ नहीं जीत रहा है, कम, कमल जीत रहा है हर जगह। तो भारतीय जनता पार्टी की टिकट हर कोई आदमी लेने के लिए लालायित रहता है, जबकि सेवा भाई लोगों को टिकट देना चाहिए जो काम करना चाहते हो, जो पार्टी को नहीं छोड़े। अभी मैं देखा कर्नाटक में पूर्व सीएम थे, टिकट नहीं मिली, इस्तीफा दे दिए। ऐसा नहीं होना चाहिए, नहीं मिली तो नहीं मिली, पार्टी ने अवलोकन किया होगा भाई तुम जीतने वाले नहीं हो, दूसरे को दिया, वो इस्तीफा दे देते हैं पार्टी छोड़ के। क्या आज हम, हम जैसे भाजपा नहीं है, लेकिन हमारा दिल तो भाजपा है। क्या आज इतने सालों से नहीं है, कोई हमको पूछता ही नहीं, तो भी हम भाजपा के खिलाफ तो नहीं बोलते हैं, जो गलत करते हैं जब भी बोलते हैं, वैसे हम लोग आलोचना जानबूझ के नहीं करते हैं।
राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री शरद पवार जी, इन्होंने कुछ ही दिन पहले पद छोड़ने की बात की थी और अभी प, वो वापस रिटर्न आ रहे हैं। सर, क्या बोलेंगे जो राजनीतिक उथल-पुथल मच गई थी इस बारे में, आप क्या बोलना चाहेंगे?
तथाकथित राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की स्थापना विदेशी मूल के मुद्दे पर हुई थी, सोनिया गांधी के विदेशी मूल के मुद्दे पर हुई थी। तारिक अनवर, पी ए संगमा और शरद पवार, इन तीनों नेताओं ने मिलकर तथाकथित राष्ट्रवादी पार्टी बनाया। तो उसके बाद इन्होंने कांग्रेस से समझौता किया, महाराष्ट्र में सरकार बनाया, खुद के दम पे बना नहीं पाए तो कांग्रेस से मिलकर बनाया, यानी परराष्ट्रवादी से मिलकर बनाया। तो इनका मुद्दा खत्म हो गया उस समय। उस समय इनको भंग कर देना चाहिए था अपनी पार्टी को। जैसे पी ए संगमा तो खैर भगवान को प्यारे हो गए, तारिक अनवर ने पार्टी छोड़ दिया, वो बोले मुद्दा ही खत्म हो गया, और शरद पवार जी ने पार्टी को बचा के रखा। तो मैं अभी इन्होंने इस्तीफा दिए, पहली बात तो इस्तीफा किसको दिए, इस्तीफा किससे वापस लिए, क्या हुआ, ये सबको मैं नौटंकी मानता हूँ। कुछ लोग क्या हुआ, फड़फड़ा रहे थे बीजेपी में जाने को, मंत्री पद लेने को फड़फड़ा रहे थे, इसलिए इन्होंने नौटंकी किया। मुझे ऐसा लगता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और पार्टी जो भी होती है लोकतांत्रिक में विश्वास करती है, लोकतांत्रिक पार्टी होती है। अब भारतीय जनता पार्टी में हर तीन साल में अध्यक्ष बदलता है, कई बार मौका आता है जो नहीं बदलता उसको तीन साल के और बढ़ा देते हैं, लेकिन चुनाव तो होता ही है। कांग्रेस पार्टी में पंद्रह बीस साल में एक बार होता है, लेकिन चुनाव होता है। बाकी जो पार्टियां हैं ये पार्टियां नहीं है, ये अपना व्यापार जो होता है प्राइवेट लिमिटेड या प्राइवेट अनलिमिटेड, ये फर्म है, संग ये फर्म है, दुकान है इनकी, ये पार्टियां नहीं होती है। इसमें एक आदमी अध्यक्ष रहता है जीवन भर का, वो अगर गुजर गया या नहीं बन रहा है तो उनका बेटा है बेटी बनता है, भाई बनता है। तो मैं इनको पार्टी नहीं मानता। और इन्होंने जो हरकतें किया है, महाराष्ट्र में इनकी छवि बहुत खराब हुई है, ऐसा इनको नहीं करना चाहिए।
कहीं ना कहीं सत्ता की राजनीति हो रही है, ऐसा लगता नहीं कि आपको जैसे Fadanvis साहब और बीच में अजित पवार सुबह सुबह जो उन्होंने गठबंधन कर लिए थे, जो जनता है वो किसे वोट दे? ये गठबंधन की सरकार है, ये सत्ता की सरकार है, क्या बोलेंगे इस बारे
ये सब स्वार्थ की राजनीति है, कोई सेवाभावी राजनीति नहीं है। सेवाभावी राजनीति अटल बिहारी वाजपेयी जब तक प्रधानमंत्री थे, जब तक के होती थी, उसके बाद में कोई सेवाभावी राजनीति नहीं है। सब अपना अपना स्वार्थ साधते हैं, जिसका स्वार्थ जहाँ सिद्ध होता है वहाँ कर लेते हैं। लोकल चुनाव में कोई कांग्रेस से गठबंधन कर लेता है, कोई राष्ट्रवादी से कर लेता है, बाद में विधानसभा लोकसभा में सांप और नेवले की लड़ाई लड़ते हैं। फिर जिसकी सरकार नहीं बन पाती है अकेले अपने दम पे मान लो, तो इससे तालमेल कर लेंगे, उससे कर लेंगे। स्वार्थ की राजनीति है, जनता बेवकूफ़ बनती है, जनता को समझना चाहिए, बार बार बेवकूफ़ नहीं बनना चाहिए। जनता को इनसे सड़क पर बात करना चाहिए कि भैया हमने तुमको वोट दिया था, तुम उसकी गोद में क्यों बैठे। ये जनता जब तक नेताओं को सबक नहीं सिखाएगी, जब तक ये सिलसिला चलता रहेगा, ये सिलसिला बंद होना चाहिए।
में? कृषि उत्पन्न बाजार समिति का हाल ही में जो चुनाव हुआ उसमें नहीं क्या भारतीय जनता पार्टी बाकी जगह तो अच्छे खासे पोजीशन भी थी, लेकिन गोंदिया में हार का मुख देखना पड़ा। तो उसमें ऐसा लगता नहीं कि जो भारतीय जनता पार्टी है उसको चाबी से गठबंधन करना था, क्या एक मैन में दो तलवार नहीं आ सकती थी, इसलिए गठबंधन नहीं हो पाया क्या सर? क्या बोलेंगे इस बारे में सर?
भारतीय जनता पार्टी का सहयोगी संगठन है चाबी, जैसे व्यापार में होता है सिस्टर कंसर्न, सहयोगी संगठन है चाबी। आज मैं, मेरा जो अनुमान है अस्सी पचासी परसेंट जो बीजेपी के कार्यकर्ता है वो चाबी संगठन में है, और पंद्रह या बीस परसेंट जो कार्यकर्ता है वो बीजेपी में है। अगर नागपुर के नेता चाहें, नागपुर में मेन नेता है नितिन गडकरी और देवेंद्र Fadanvis, अगर ये चाहें तो गोंदिया में चाबी और बीजेपी एक हो सकती है, लेकिन वो चाहते ही नहीं।
नहीं तो नितिन जी, देवेंद्र जी एक साथ आवे, सबको बैठावे। आज भारतीय जनता पार्टी में तीन नेता प्रमुख है बीजेपी में, गोपाल दास जी अग्रवाल, रमेश भाऊ कुथे, विनोद अग्रवाल, तीनों को बैठावे तो भारतीय जनता पार्टी इतनी तगड़ी बनेगी कि उसका कोई पर्याय ही नहीं है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जो शिखर नेता है वो उदासीन है। तो विनोद अपनी अलग दुकान चला रहे हैं, गोपाल भैया अपनी अलग दुकान चला रहे हैं, रमेश बाबू अपना देख रहे हैं। वो भी मैं मैं चाहता हूँ ये तीनों नेता जो है बहुत प्रभावशाली नेता है, ये तीनों को जब तक पद नहीं मिलेगा, अब विनोद अग्रवाल एमएलए हैं तो गोपाल भैया को एमएलसी बना सकते हैं, रमेश भैया को कोई फेडरेशन का अध्यक्ष बना सकते हैं। तो नागपुर के जो नेता हैं इनका काम है यहाँ बैठिए, तीनों को एक कीजिए और भारतीय जनता पार्टी को मजबूत कीजिए। और दो भारतीय जनता पार्टी के नेता उदासीन हैं, अपने घर में बैठे हैं, जो सेवाभावी है, जो कर्मयोगी है, काम नहीं कर पा रहे हैं, उनको लाना चाहिए और दोबारा से पार्टी में एकता बनाना चाहिए। अगर भारतीय जनता पार्टी में इतना दम है कि अकेली मजबूत हो सकती है, गोंदिया जिले की चारों सीटें जीत सकती है, लोकसभा जीत सकती है, तो दूसरी पार्टी आ ही नहीं सकती यहाँ पे। भारतीय जनता पार्टी इतना मजबूत है, लेकिन सब अपने अपने घर में बैठे हैं। सबको एकता होना चाहिए। नितिन गडकरी जी को, देवेंद्र Fadanvis को, दोनों को साथ में गोंदिया आना चाहिए, यहाँ पे एक दिन दो दिन रहना चाहिए, सब एकता हो जाएगी।
सर, माजी आमदार जो रमेश जी कुथे, हाल ही में उनको महाराष्ट्र कार्यकारिणी के सदस्य रूप में उनको किया है, तो आपको लगता नहीं कि उनसे एक अंतिम निर्णय लेना चाहिए कि जो विधानसभा में टिकट किसे मिलना चाहिए? ऐसे मतलब जो, जो पुराने जो है उनसे लेना चाहिए, आपको लगता नहीं कि ऐसा?
रमेश बाबू कुथे पहले भारतीय जनता पार्टी के महाराष्ट्र के उपाध्यक्ष थे, उनकी सेवाएं लेना चाहिए। वो कुनबी समाज के अध्यक्ष भी हैं। आज कुनबी समाज बहुत बड़ा समाज है, उनके अध्यक्ष भी है, उनको विश्वास में लेना चाहिए। कोई भी टिकट बढ़ती है, एमएलए की टिकट है, नगर परिषद की टिकट है, जिला परिषद की है, उनको विश्वास में लेना चाहिए। और वो इतने दिल के बुरे नहीं है, न वो दिल के बुरे हैं, न गोपाल भैया दिल के बुरे हैं, न गोपाल विनोद जी दिल के बुरे हैं, सब एक हो सकते हैं। लेकिन नागपुर के नेता चाहे तो एक हो सकते हैं ये लोग।
धन्यवाद सर। दोस्तों, आज का ये एपिसोड आपको कैसा लगा जरूर हमें सूचित करें। अगर आपको हमारे एपिसोड सही में अच्छे लगते हैं तो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। आप आपके क्वेश्चन भी हमारे इस प्रोग्राम में आप इसमें सम्मिलित कर सकते हैं। हमें हमारे प्रोग्राम अगर आपको सही में अच्छा लगता है तो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आने वाले अगले मैसेजेस भी आपको मिल सके। देखते रहिए विदर्भ का नंबर वन चैनल विदर्भ सम्राट। धन्यवाद।